नमस्कार खेत कजाना में आपका स्वागत है पिछले दो दिन से गवार में एक बहुत बड़ा तुफान चल रहा और सरसों के अंदर हल्किसी मंदी देखने को मिली है इन दोनों पर विश्तरित चर्चा होगी दो तीन मिनट में बात करेंगे कुछ मंदीयों के भाव आपको जानकारी देंगे इस से पहले आप से निवेदन की इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकोन की घंटी जरूर दबा दीजिए ताकि हमारा हर वीडियो जैसे ही अपलोड हो वो सबसे पहले आपके मॉबाइल में पहुँचे लाइक और शेर करना मना रुकावट देखने को मिली है आज 25 अगस्त है और 25 अगस्त से पहले यानि 24 और 23 अगस्त को गवार में एक इतना भेंकर तुफान देखने को मिला कि एक दिम के अंदर यानि पिछले 48 घंटे में कहिए कि 7,000 रुपे से अधिक की तेजी इसमें देखी गई यानि जो भाव कल परसों तक 5,000-6,000 के घरों भी घूम रहे थे वो 12 और 13,000 के आसपास पहुँच के एक कुछ मंडियों में कुछ मंडियों में भाव थे भी और कुछ मंडियों की अफवाई ही भी उड़ी सचाई कुछ और थी हालांकि भाव उसके नजदीक थे लेकिन फिर भी कुछ ज़्यादा बढ़ा चाड़ा करके कुछ लोगों पेश किये ऐसा नहीं करना चाहिए गुम्रा करने का जो है वो काम मंडियों के भाव के बारे में विशेश रूप से नहीं होना चाहिए वास्तों में मंडि में इसके गुआर के भाव क्यों बढ़ रहे हैं इसकी कोई अधिकारिक पुस्ती नहीं है सिर्फ एक कारन दिखाई देता है कि गुआर की जो बिजाई है वो बहुत ज़्यादा प्रभावित हो रही है बरसात की कमी की वज़े से और जो उसके बाद जो भी गवार 2011 के तरह से 30,000 के भाव जाएंगे और शायद ये सत्य नहीं है उस लेवल का भाव शायद नहीं आ सकता कोई उमीद नहीं है अब मंडियों में एक उल्टी इसी बात देखी गई विपरीत बात देखी गई वो ये देखी गई कि पहले किसान अपना जिन से अपना मंडि में ला रहे हैं और किसान के टॉली में और केंटर में अपने घर मिले जा रहा है तो इस कारण से का माहोल सा बन रहा है जो लगता नहीं है कि बहुत दूर जाएगा बहुत जादा जाएगा ऐसा लगरा है कि अब जो वजार में जो तेजी चल रही है जो छे साथ अजार रुपे की तेजी थी आज 25 तारिक को शाम को इस तेजी में 2 से 5,5 रुपे की गिरावट पिया गई है जो भाव स 1500 रुपे के भाव इसमें और बढ़ने की संभावना है इतनी की गुझाइश दिखती है इससे जादा कि अभी लगता नहीं है कि ये कोई बहुत जादा आगे जाएगा हाना कि जो लोग NCDX बगरा में प्लेट फार्म के काम करते हैं वाइदा बजार में काम करते हैं उन लोग सरसों में जो पिछले दो-तिन दिनों से चार दिनों से ठीक ठाग गती बन रही थी उसमें आज हलकी सी गिरावट आई और ये मंडियों में 50 रुपे से लेकर के 75 रुपे तक थोड़ा कमजोर हुआ बाजार है व्यापार ऐसे ही होता है व्यापार में अगर थोड़ी बहु सरसों में थोड़ी बहुत और गुझाईश निकलेगी यानि और आगे बढ़ेगा तेजी की तरफ बढ़ना चाहिए यही उमीद की जानी चाहिए आए कुछ भाव देख लेते हैं मंडियों के सरसों के भाव आज भरतपुर में रहा है 7620 रुपे चर्खी दादरी में 7900 र संग्रिया में 7222 रुपे भूना में 7050 रुपे राजगड में 7100 रुपे अब बोहर मंडी में 7240 रुपे रामगनी मंडी में 7430 रुपे आगरा में 8600 रुपे यह सलोनी के भाव है और सलोनी के भाव जहां जहां भी सलोनी के स्टेशन है उनमें एक ही भाव है 8600 रुपे त आज गवार के भाव भी देखते हैं, गवार सिर्षा में आज विका है 11,750 रुपे, आदंपुर में 12,550 रुपे, खाजिवाला में 8,430 रुपे, राजगड में 9,000 रुपे, अबोहर में 9,600 रुपे, सिवानी मंडी में 10,000 रुपे, रामगंज मंडी कोटा में 12,137 रुपे और जोदपुर में 12,000 रुपे, बिकादेर में 9,800 रुपे, हनुवानगड में 13,700 रुपे और पदम्पुर में 9,300 रुपे के भाव रहे हैं, लेकिन शानकों इन भाव में करीब-करीब 200 रुपे से लेकर के 500 रुपे तक की गिरावट, 700 रुपे तक की गिरावट भी कर दो कि झाल